हलो वाइज स्वागत है आपका फिर से आपके चनल टेग दी प्रग्रस गोर्ण में आज हमारे पास क्या ओपो फ-19 मोबाइल है लेकिन मैं आपको ओपो फ-19 का ही नहीं ओपो फ-19 प्रो फ-19 प्लस फ-19S ठीक है और ओपो का जो भी F17 F17 प्रो जितने भी मतलब ये F21 की सहसे म इसको ओपन करते हैं तो यह अपना खुलता नहीं है ठीक है यहां से खुलता नहीं है ऐसी प्रोब्लम भी आ जाती है बाकि जो टच ग्लास अपना मतलब ज्यादा ब्रोकन हो गया है तो उसका भी सोलेशन मैं आपको बताऊंगा और फिंगर आपना दिखाई नहीं रहा है तो जैसे यह मेरे पास मुवाईल है इसका फिंगर बिल्कुल वरकिंग है इसके और डिस्प्लेट ठीक है तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं फिंगर अगर आपना सो नहीं कर रहा है सेटिंग में तो अपने को क्या करना है जैसे अपना यहां फिंगर का ओप्शन आता को इसको इसको होने आपना फिंगर अपना वरक लोता है क्यों नहीं करता हूं अगर आपका ग्लास कमाथन है ज्च ब्रॉकन और डिस्प्लेट है तो अपनी क्या अपने ग्लास अप्लेस्मेंट कराना हुगा क्योंकि कभी कभी क्या होता है जाए कि glass अपने ज़्यादा broken हो जाता है तो broken होने के करण से अपना finger काम नहीं करता है ठीक है फिर दूसरी बात हमने market से folder लगवाया है ठीक है इतना तो आपको इस चीज में भी करना होगा इसके बाद में अगर market से अपने folder लगवाया ठीक है ठीक है और अपने को यह problem दीखने को आ रही है not recognize finger add नहीं हो रहा है एड हो जाता है और उसके लिए अपने को solution क्या है पहले बात तो उसकी fitting वगरा भी देख आपने को check करने हो लिंक दूँगा तो आप उसको देख लेना ठीक है उसके बाद भी अपना finger work नहीं करता है तो क्या होता है कि जो डिस्प्ले होती है डिस्प्ले की fitting में कहीं नहीं problem होती है तो हमें उसे दुबारा fitted करना होता है ठीक है अच्छी दरगे से fitting करना होता है और अगर display भी अपन में करना क्या होता है ठीक है तो हम इसको थोड़ा से हटा लेते हैं back panel को यह थोड़ा से इसमें चिपक गया है तो यह complete solution में अब last में आपको solution बता रहा हूं कि हमें करना क्या है ठीक है finger calibration कर लिया हमने format कर लिया reset कर लिया यह सब चीज़े हम कर लिंगे इसके बाद में हम इ कर लने के बाद में जो अपने हैं पर क्या यह है finger sensor ठीक है यह junior sensor आप देख रहे हो तो यह इसकर इस को रिमूव करना होगा अपने को क्लीन करना हुगा으로 Unterने के इसवा तो मैं आपको दिखाई देता हूं तो जिसे देगте хотите हमने इसको remove कर लिया ठीक். इस तरहे का से हमने इसको remove कर लिया तो हमने किसी प्रेकर कोई डस्ट आ जाती है तो आप कुर क्लीन कर लेना और यह आप देख रहे हो अंदर की साइद सेंसर में इसको भी डंग से क्लीन कर लेना और इसको प्रॉपर फिट करना है अपने को और फिर अपने को वर्किंग करके देखना है कि अपना फिंगर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है ठीक है अगर तो भी अपना फिंगर वर्क नहीं कर रहा है तो हमें लास्ट और फाइनल